नमस्कार, एक्जूटिक वेब मिडिया डिजिटल चैनल मा आप सवनू हार दिक श्वागत करूछू एल्चुकेशन गाइडन्स प्रोग्राम मा आज आमारी साथ हैं यां उपस्तित छे डॉक्टर निलेश भाई पतेल निलेश भाई आपनू श्वागत करूछ अमारा स्टूडियो मा निलेश भाई न अपने थोड़ो परिचर आपीस तो निलेश भाई घुरुक रुपा विध्यालाईना प्रिंसिपाल छे अने मोटिवेटर स्पीकर छे सर्टिफाई ट्रेनर छे तेओ अने एजुकेशन स्टेत्रे तेमनो विश्वर्स नो अनुभोव धरावे छे आवा निलेश भाई पटेल आपनी साथ हैं युँपस दिच्छने एजुकेशन गाइडन्स सीरीज मा आज आपणे वाद करवाना छे दोरण बार ना इंग्रिश ना पेपर वी से अंग्रिश नुँ इंग्लिश नुँ पेपर विध्यार्थी मित्रों ये केवरीते लखवानू छे केवरीते सरड ताथी तेओ इजी सारा कोर्स मार्क्स मेडवी शकेचे ए बाबते आजे आपणे निलेश भाई पासे ती माहीती लेवानी छे विध्यार्थी मित्रों अने अमारा कारेक्रम ना प्रायोजक छे लव एंड केर, एंडोस्कोपी, IVF सेंटर, एंड मेटेनीटी सूरत, डॉक्टर तीप्ती एंड डॉक्टर दीपक भाईब पतेल ना सहियो जन्तिया अमारो कारेक्रम आखोई हो जायो छे, आ कारेक्रम नो सहकार तेमिने आपयो छे, एटले हमें आएजुकेशन गाइड सीरीज 15 दीवस चलावी रहा छे, आजनू जे पेपर छे एना रिलेटेड आपने वाद करिये, तो निलिशबाई धोरन बार नू अंगरे जीनो विशाई, एना उपर आपने आजे विद्यार्थी मित्रों ने माहीती आपवा नीशे, पन ते पेला हुँ, थोडिक सैक्षाणिक जे हमना फेरफार आव्या छे, सैक्षाणिक अक्षेत्रमा, तो एना विशे आपने वाद करिये के, ए विद्यार्थी मित्रों माटे केटलू इल्लाब दाई छे, सर. नमस्कार, दर्शक मित्रों, सरस मजाना एक्जोटिक वेब मीडिया डिजिडल चेनल ना, आजना आ सरस मजाना बाड़ोको माटे ना मार्थ दर्शननू जे आयोजन थयू छे, त्यारे आप सर्वने, मुँ आउकारू छू, अने यामिनी बेन, अने पिनल बेन, जियारे आ निरंतर, आर इतना बाड़ोको माटे ना, मार्थ दर्शनना कारेकरमों योजे छे, अने बाड़ोको सुधी, दरेक जुदा-जुदा वक्ताओने बोलावी ने, आर इतना आयोजन करे छे, त्यारे आयमना शरस एक आहवानने, आपड़े बिर्दाविये छे, अने प्रस्न एमनों जी हतो, एने वुँ आगर कंडिन्यू करूतो, मित्रो हमनाज, बेर इयोज पहला सरकार्श्री ए, जे एक पगलू लिदू छे, जे एक जी आर बाहर पाड़ियो छे, तो एना माटे महरू पोटानू एक अंगट एवू मानवू छे, कि ए आवकार दायक पगलू छे अने आवकार दायक पगलानी अंदर, एमने जे कईू छे, ए प्रमाने धोरोन त्रोन थी, बार धोरोन सुधी ना, डरेक बाड़ोकोनी परिक्षा, सरकार्श्री तरफ थी, बे वार पेपर, एक फरस्टम और एक वार्षिक परिक्षा ना पेपरों आपफामा आउसे, अने एमह पण उमेरी ने जो कईस्तो, एमने उजे आयोजन आपियू छे, एनी अंदर जोई शकाई छे के है, धरेक आजे परिक्षा छे, ए परिक्षा ना पेपरों बीजी जेगिया है, एडले के बाहर साड़ा शिवाई, बाहर तपाश्वामा आउसे, एले एक सरस मुल्यांक थासे मारी द्रस्ती है, एव मारू अंगट मानूँ छे, और आउनारा डिवोसों मां हवे जियारे विश्वानी अंदर भारत नुए एक अलग नाम थवा जयी रही हुछे, और एव केवाई ने नई शुबा इतनी शुहानी हो जाए, नई साम इतनी जोशली हो जाए, दे जाए, ये दिन इतनी खुशी हा, कि दोस्तों खुशी भी आपकी दिवानी हो जाए, एवा विचार साथे, जियारे आँ देश आघर्वधी रोयो छे, त्यारे सरकार स्री ना आप अगलाने आपड़ा आउकारी है, और जे कईक शुचन होई, ए चोकस पहुचारी से तो आ पण थाई सक्षे, और वाट छे, धोरण 10 और बारमा जें बोर्ड नी परिक्षाओ लेवातिया टीटेरी ते न धोरण 9 और अग्यार नी अंडर पण, आर इटनूज आयोजन थावा जही रोयो छे, तो एनी अंडर पण बाड़ो को व्यवस्तित्री ते तैयारी करीने अगर वड़ से, यही आपने आशा राखिये छे, हाँ, पगलू थोड़ू वहलू छे, यही कई सकाई, पन अवे जियारे आव्यूज छे, तो त्यारे चोक्कस अवे एनू एक आयोजन थाई, और इए आयोजन नी अंडर जो आपने चोक्कस आयोजन थी आगर वदी सुने तो मने वू लागे छे के, चोक्कस धरेक बाड़ों को पन सारी तैयारी करशे, शिक्षो कोने एक आयोजन मर से, तो आ आयोजन ने शिक्षो को पन आगर वदारी शक्से, तो चोक्कस एमा सफरता मर से, एमा कोई शंकाने स्थान न थी, आमिनी बेन. कदाच के, आवो नीडाय आवयो चाने, एना कारणे अमने कोई नुक्सान थाई शके चे, या तो अमारा रिजर्ट माँ कोई फेरफार थाई सके चे, एवू कदाच मनमा विचारता होए, तो एमा थी ते ब्रह्मा थी ते ओ बाहार निकड़ी ने कदाच पोजिटीव पीफॉरेशन और प्रिजर्ट पीफॉरेसन जो योग्य प्लानिंग हसे और अउनार डियोसो मां बाड़ों को ने एडवांस मां प्लानिंग सरकार्ष्री आपवा जही रही छे, आपलानिंगने 14 शिक्षों को एक व्यवस्ती तरी प्रिपेर्थ हसे, और अग अभियासक् मां बनने उन्हें जो समझ से तो ये सारी प्रिपेरेशन आउना रा डियोसों मां बाड़ाओ को ज्यारे लखवानु ज्यारे चे पुरावनी होई सप्लीमेंटी मां के इना अभ्यासक्रम धर्वियान तो ये सारू प्रेजन करी शक्से एले या थ्री पी नी ठीरी ने आपने अमल करी है प्लानिंग, प्रिपेरेशन आने प्रेजन्टेशन तो चौकस मने उन लागेश है कि बाड़ा कोई जग्या आप आछर नहीं पर से खुबत सरस हम बात करते हैं निलेश भाई पटेल जो है डॉक्टर निलेश भाई पटेल जो डॉक्टर है पिएचडी उन्होंने की हुई है मोटिवेटर स्पीकर भी है और साथ में गुरू कुरूपा स्कूल्स के वो प्रिंसिपाल भी है वो हमारे साथ आज जुड़े है और स्टांडर्ड ट्वैल्द की इंग्लीश का जो पेपर है बार एक्जाम का उनके बारे में हम आज बात करेंगे और हमारे साथ पीना ठककर जी भी जुड़ी होई है पीना जी आपका भी स्वागत करती हूँ जी स्टांडर्ड ट्वैल्द इंग्लीश पेपर सर उसमें म से सब्चिक पे रहेगा तो जो प्रस्न है मेरा की स्टांडर ट्वैल्थ की जो स्टूड़न्स के बॉर्ड के तो उनको कैसे मतलब पेपर की तयारी करनी चाहिए उनके स्कोर्स कैसे ज्यादा आएंगे उसके बारे में सर बताईए मैं यह बताना चाहूंगा आपको कि करीबन आज से 20 डेज जैसे अभी बाकी है तो अगर 6 सब्जेक को हम लोग एवरेज गिने तो एक सब्जेक के पीछे अभी भी हमारे पास पीनल जी तीन दीन बचते हैं अगर आने वाले दिनों में एक परफेक्ट टाइम मेनेजमेंट भी करे और एक-एक सब्जेक के पीछे तीन कि जैसे टैंट में ज्यादातर बच्चे मैट्स में फेल होते हैं वैसे 12 में एकाउंट स्टेट और इंग्लिश ये टीन मेजर और जैसे हैं जिनको बच्चे लोग को ऐसा लगता है कि यह सब्जेक में हम लोग ठोड़ा स्कोर कर सकते या तो कम स्कोर करते हैं तो उसकी बाट करूँ तो 273 परसन जैसे result बाट का आया था उसमें English subject का भी कम जैसे all over Gujarat के हम लोग बाट कर रहे हैं तो English के लिए अगर बचे को या तो student ऐसे पहले से एक time management करके एक planning बनाए और जैसे उन्होंने अभी तक पढ़ा और अभी वो self confidence maintain करें तो मुझे लगता है कि इतने दिन में ये self confidence उनको अच्छी तरह से paper में अच्छे score या अच्छे marks का cover up करवा सकता है ऐसा मेरा मानना है पर ये जो board का exam है उनके लिए मतलब आप हमारे जो students है उनको क्या कहना चाहेंगे sir उनके लिए मैं ये कहना चाहूंगा कि जैसे English का paper है तो उसमें 5 section रहते हैं और 5 section है उसमें A, B, C, D और E तो A section में अगर आप देखोगे तो 17 marks है 17 marks B section है उसमें 19 marks है C है उसमें 20 है D में भी 20 है और E section है उसमें 24 marks है आप 500 section को total करो तो 100 marks है ये 100 जो marks है उसमें बच्चे लोग को कौन से section में कितने marks है जैसे आप 17, 19, 20 20 and 24 ये जो यह जो है ना वो 5 section को मिला के अगर वो देखते हैं कि और समझते हैं कि मुझे ये section में से ये section में सबसे ज्यादा मैं मेहनट कर सकती हूँ या कर सकता हूँ ये सोच के अगर अपनी मेहनट करेंगे ना तो मुझे लगता है कि हर एक section में अच्छा score कर सकते है लेकिन ये पूरी paper style उनके mind में होनी चाहिए ये अभी last जो per subject हमारे पास जब 3 दिन बचते है और करीबन 20 दिन total हमारे पास है तो इस ताइम पर मुझे लगता है कि the desire of change is a sign of success जैसे परिवर्तन की इच्छा ही सफलता की निसानी हम लोग कहते और बोलते आए है तो आने वाले दिनों में अगर ये paper style उनके पूरे mind में अगर mind में sat है तो ये section हर एक section के पीछे कितना कितना time वो निकाले और उनके हिसाब से अगर काम करें तो मुझे लगता है कि वो भी हम लोग अच्छी तरह से marks अच्छे cover up कर सकते है सिर्व marks तो students cover कर ही सकते है अगर उनको proper guidance हम देंगे तो जरूर वो कर सकते है लेकिन जो इंकलीज का subject subject जो है 12th का तो उसमें section कैसे होता है और कैसे उनको तयारी करनी चाहिए वो sir बताईए उनके बारे में अगर में बताओं तो दोस्तों जैसे section A है तो section A अगर आप देखोगे तो उसमें जैसे 17 marks है वो 17 marks में आप जैसे देखोगे तो हर एक section के पीछे concertence है उसके regarding हम लोग देखेंगे कि वो section के हिसाफ से रखा गया है same चीज section A में true or false है section A में response है section A में wh questions है तो अगर आप ए section को देखोगे और ए section के हर एक marks को आप divide करते हो और part करते हो तो चार marks जैसे आपने देखा तो true or false का है तो हरे questions के marks के regarding अगर आप महिनत करते हो तो मुझे लगता है कि 17 marks को cover करने के लिए ज्यादा परिशानी या ज्यादा तकलीपे आपको नहीं आएगी सामने मुझे ऐसा लगता है वैसे भी functions जो है वो भी अच्छी तरह से बच्चों को अच्छा लगता है वो भी करने के लिए तो यह भी चीज यहाँ पर भी मुझे लगता है कि ए section ज्यादा तफ नहीं रहता बच्चे लोग को क्योंकि थोड़ा ऐसा कह सकते हम लोग की वेकल पिक जैसे आता है न तो उसमें से वो लोग set कर सकते है जैसे MCQ बेज आता है वैसे इसमें भी वो लोग कर सकते कि यह A select करूं या B select करूं तो मुझे लगता है बच्चों के लिए यह section भी अच्छा रहता है तो पांच वा जो section है वो सबसे मतल जो हो रहती है उसमें paragraph रहता है और paragraph में से questions बच्चों को लिखना होता है तो और पूरे साल में जैसे teachers ने पढ़ाया और subject teacher जब पढ़ाते हैं जब कोई story है अच्छी और बच्चों लोग को वो story पूरे mind में जैसे उन्होंने classroom attend किया है lecture attend किया है तो मुझे लगता है कि उस आपने जब पढ़ा था या पढ़ाया गया था आपको तो उस ताइम पर आपने जो ध्यान जो दिया था तो आप अच्छी तरह से कौनसी लाइन में से कौनसा question से वह आप समझ सकते हो और उसके पांच marks से दोस्तों तो textbook related आपका section भी यह रहता है सेम section C जो है वो भी मेरे पांच section में से वह भी easy रहता है क्योंकि उसमें भी paragraph रहता है जो आपको supplementary reading से रहता है वह भी paragraph है paragraph में से आपको नीचे 3 या 5 questions जो है तो कौनसा questions paragraph में से आपको कैसे लिखना है तो उसके लिए मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि आप पूरा paragraph पढ़ लीजे पहले दोस्त अच्छी तरह से आप पढ़ते हो और उसके बाद जैसे लिखने की सुरुआत करते हो ना तो मुझे लगता है कि आपको answer पता चल जाएगा कौनसी line में है और एक pencil साथ में रखिए और pencil से आप जो questions है उसका answer कौनसी line में है वो आप टिक करते हो तो मुझे लगता है कि एक answer कौनसी line में से सिफ आपको numbering करना है और आप अच्छी तरह से वो numbering करके आपको पता चलेगा कि यह questions का answer paragraph में यहाँ है तो अच्छी तरह से वो भी कर सकते हो उसमें एक और जैसे आपने अच्छा questions पूछा कि 5 section में से कौन सा easy रहता है उसमें एक और अच्छी बात है एक summary writing आती है और summary writing जो है उसमें भी बच्चे को एक paragraph दिया जता है you will given one paragraph और वो जो paragraph है उसमें से आपको summarize करना है जैसे हम लोग प्रेसी राइटिंग बोलते है तो उसमें से आपको 10 या 12 लाइन है तो आपको टीन लाइन करनी है तो which will be the best and which will be the important line उसको आप सिलेक कीजिए और उसके बाद उसको लिखना चालू कीजिए उसमें भी आप and but or so because ऐसे जो भी connective है उसके साथ में आप sequence में वो जो भी sentence है उसको आप connect कीजिए तो मुझे लगता है कि वो summary writing भी बहुत बढ़िया सी आपको आपके लिए बनेगी और वो आपको अच्छे से marks देगी और दूस जो है paragraph writing में से ये sentence जो है वो important है और ये line सबसे important है तो आपको title भी मिल जाएगा कभी कभी पिनल जी क्या होता है कि paragraph पढ़े ना तो उसमें से कभी उनको title नहीं भी मिले ना तो वो पूरा अगर पढ़ते है तो माइन में सेट हो जाता है और हम लोग खुझ से भी अपना उ वो भी आपके लिए easy रहता है तो जो आपने पूछा कि कौन से पांच section में से बच्चे सबसे ज्यादा कि कौन से लिख सकते है अच्छे से और उनको easy लगे तो मेरे ख्याल से ये summary newspaper writing जो है clipping का और उसके साथ-साथ textbook और supplementary के जो license के paragraph से उसमें से जो आपको questions लिखना है से students को बहुत ही अच्छी जानकारी मिले देशिक मीत्र आप हमारे साथ जूड़े हैं अगर पीछे से तो मैं बता दूँ आपको कि आज education guidance जो हमारा प्रोग्राम है वो 12 का जो English का paper है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं उनके लिए हम guidance tips and कैसे easy आप paper अपना exam board में exam दे शको अच्छा सा score कर सको और अपना career बनाने में कुछ आपको मदद हो जाएगी तो हमने ये program organize किया है लेकिन इस program के हमारे जो sponsor है वो है love and care maternity endoscopy and IVF center सूरत सर आके चलते हैं हम बात करते हैं grammar की अब जो grammar में कौन सा विभाग जो है उसमें students ज्यादा score कर सकते हैं या तो कैसे कर सकते हैं वो grammar section के अगर हम लोग बाठ करेंगे ना तो दोस्तों जैसे आप grammar section में देखोगे तो direct indirect रहता है तो direct indirect में आपको 4 marks रहते हैं और मुझे लगता है कि बच्चे लोग को 4 marks cover up करने में क्योंकि 8 9 से direct indirect grammar के तोर पे दोस्तों 8 में भी हमने किया है 9 में किया है 10 11 में और अभी आप 12 में हो तो direct indirect topic या तो grammar का यह जो विशय है मुझे लगता है कि वो आपके लिए tough नहीं रहेगा उसमें भी आपको अगर हर एक rules आपने देखे हैं और समझे हैं तो कि who is the listener who is the speaker तो यह सब कुछ आपने देखे और हर एक rules आपको पता है direct indirect के तो 4 marks के उसके भी रहते है वैसा ही paragraph ऐसा रहता है जिसमें errors रहती है कि वह आपको दूननी है कि कौन सी mistakes है तो यह यह भी बच्चों के लिए ठोड़ा easy रहेगा कि आपको अल्रेडी दिया गया है उसमें से correction ही सिर्फ करना है कि आपको दूननी है तो मेरे ख्याल से direct indirect synthesis और एर जो है चार माक्स तीन माक्स और चार माक्स जो दे रहे हैं तो उसमें भी जो करीबन हम लोग 9 से पढ़ते हैं 9 से हम लोग direct indirect को समझते ही आ रहे हैं तो यह भी अच्छे माक्स उसमें भी cover up grammar में मेरे ख्याल से कर सकते हैं सर जो board का जो English का जो हमारा paper है आजम उनके यही बारे में बात करते हैं तो ऐसे कौन से questions है वो students को आगे चलके भी काम में आ सकता है अब आप यह बताना चाहते हूँ कि भाई अभी पढ़के भी आने वाले दिनों में जब जाएंगे तो कौन से ऐसे questions है जो आने वाले दिनों में भी काम लगे क्योंकि यह English का जो subject है आज कल तो English क्या है पहले के जमाने में English का इतना महत्वसायद मेरे ख्याल से नहीं था और जो आज कल तो क्या है पांच साल का बच्चा भी मोबाई लेकर बैठता है और उसमें English या आता है गुजराती language तो अभी-भी मेरे ख्याल से सूरू हुई है कि गुजराती Hindi sub language में आप कर सकते हो लेकिन ज्यादा तर मैंने देखा है तब तक तो चोटे बच्चे भी है वो English में चैट भी करने लगते हैं तो मतलब English एकदम से easy subject हो गया है easy हो गया है पहले इतना easy नहीं था ऐसा मेरा मानना है अभी उसके बारे में आप बहुत दोस्तों कि इनके माध्यम से मैं बताना चाहूंगा कि इतना अच्छा काम यामीनी जी कर रहे है कि बाई exotic जो channel चला रहे है और उनके माध्यम से आज भी बच्चों को कौनसे ऐसे questions है जो काम लगे और हमारे जैसे teachers या तो expert को बुला के वो board में कैसे ज्यादा सफलता हासिल कर सके वैसा एक काम कर रहे है तो मैं आपको सुपकामना है और सुपकामना है देना चाहूंगा कि आप इतना अच्छा काम कर रहे है और आपके questions का अंसर अगर मैं दू तो जैसे उन्होंने पूछा तो एक application writing है उसके साथ-साथ email writing आता है और यह जो questions है उनके साथ-साथ ज आने वाले दिनों में भी आपको काम लगने वाले है जैसे आप 12 क्लियर करके जैसे आपने college किया तो earn value learn जैसे आप करना चाहोगे कि पढ़ाई के साथ में क्या ऐसा काम करूँ तो application अगर आपने अभी learn की है तो अभी यह application आपको marks दे ही रही है लेकिन साथ-साथ में बाड application अगर वो पूरी माइन में सैट है तो आप अच्छी तरह से कहीं भी जॉब के लिए apply कर रहे हो तो वो लिख सकते हो तो वो एक format ही है सिर्फ उसमें education qualification ही हर एक application में questions के regarding अलग अलग हमें करनी परती है तो मुझे डॉक्टर अब्दुलकलाम की यह line याद आ रही है कि बच अच्छे से विचार के साथ आप काम कर रहे हो तो मैं exotic web channel को देर सारी सुपकामना देता हूं और ऐसे बचों को भी सुपकामना देना चाहूंगा कि application के साथ आप paragraph writing जिनको ऐसे writing बोलते है तो वो भी अगर आप अच्छे से करते हो और आपको you will be given the points and with these points you have to write एक-एक questions एक-एक अगर paragraph writing आपको पूछा गया है और उसके points आपके पास है तो वो points के साथ-साथ आप एक-एक sub points बनाई है और sub points के साथ-साथ आप लिखना चालू करोगे तो मुझे लगता है कि जैसे 150 words में लिखना होता है ना करीबन 30 lines हमें लिखनी है तो मुझे लगता आप कहीं बेभी रुखोगे या छोड़ोगे अच्छी तरस आप लिखोगे और self-confidence आपका बना रहेगा जिससे आप अच्छी तरस से आगे बढ़ सकते हो तीसरी बाट मैं करना चाहूंगा email writing की अभी के whatsapp और mail के time में हर एक के पास smartphone है तो mail तो आपको पता ही होगा और व बीच में जो है details जो आपको send करनी और उपर आपका रहता है subject तो subject में क्या है कौन सी theme कौन सा subject से आपका कौन से विसाई से आप लिखना चाहते हो अगर आप यहां लिख रहे हो तो मुझे लगता है कि चीज ऐसी है कि इस साल तो आपको काम लगने ही वाली है आप बाड में काम अच्छी तरह से करोगे और इतने मांक से यामिनी जी कि यह उनको पास होने या तो अच्छे स्कोर करने के लिए काफी अच्छी बाट है और आपने जो questions पूछा कि आने वाले दिनों में भी यह चीज उनको बहुत बढ़िया सी रहने वाली है तो अभी भी जब English के काइट फ्लाइंग डे है तो उनके रिगार्डिंग आपको लगता है जब हम पेपर चेक करने के लिए जाते थे जो बॉर्ड के टॉपर्स रहते थे थे तो पीनल जी हम ऐसा देखते थे मुझे पहला ऐसा लगता था कि सिर्फ साइंस में फिगर डो करते हैं लेकिन जिनके किया और उन्होंने ऐसा लिखा तो सेम चीज आप पैरेगरफ राइटिंग को भी हरिक पॉइंट्स को समझे और उनके रिगार्डिंग आप लिखना चालू करो तो उसमें भी आप अच्छे से लिख सकते हो और सामने वाले जो भी चेक करने वाले है उनको ऐसा लगेगा कि कि उन्होंने समझा है और इतने टाइम में आपने अच्छी सी तैयारी की है तो पैरेगरफ राइटिंग में भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो बहुत ही अच्छी बात है यह जो आगे चलने की बात मैंने इसलिए की सर की 12 के बाद कहीं सारे स्टूडेंट है जो ऐसे है कि आज कल घर के सभी लोग कुछ ना कुछ काम करते हैं जॉब करते या कुछ भी करते क्योंकि परीवार के साथ सपोर्ट करना है तो कुछ तो करना पड़ेगा सो मैंने ऐसा देखा है कि 12 चालू मतलब पढ़ाई के साथ भी वो जॉब करते हैं या तो पढ़ाई के बाद अगर 12 के बाद उनको आगे कोई डिगरी करनी है उसके पहले उनको अगर जॉब भी करना है तो पहले ये सब चीज आती है कि भाई उनको कॉम्पिटर का नॉलेश क कितना है उनको कितना ये जो कंवर्सेशन की बात हमने की इमेल हो या शोचल मीडिया हो या जो भी हमने बात की तो वो बहुत माईने रखती है कई सारे लोग ऐसे भी होते कि उनको एप्लिकेशन लिखना भी नहीं आता है एजुकेशन है पर अपना खुद का प्रोफाइल अपर देटा भी लिखना नहीं आता होता है तो मैं थोड़ा सा आपको कहना चाहूंगी कि अगर उनके बारे में थोड़ी से अम जानकारी स्टुडेंस को दे दे तो बैटर रे कि भाई कहीं पे भी आप जौब के लिए एपलाइ करते हो तो क्या करना चाहिए कैसे आपको क चाहिए तो यह भी बहुत काम आचकता है ऐस्टुडेंस को जिसमें हर एक में एपलिकेशन का फॉर्मेट रखा गया है और वह एपलिकेशन के फॉर्मेट में सिफ एजूकेशन क्वालिफिकेशन ही चेंज करना है अगर लाइब्रेयरियन की पुछी जाए तो बीलीब-म् लिखेंगे तो उसमें पूरा एक format ही है और वही format को उनको follow करना है और इसलिए आप हमने जैसे बताया आपने students को कि आप जब application लिख रहे हो तो applications में सिर्फ education qualification कौन सी degree आपने जो भी ली उनके वही एक part ऐसा है वो जो अलग कर हमें लिखना है और subject में जैसे जो पुछा गया है questions उनके regarding हमें subject change करना है बाकि पूरा जो format जो बना गया है उसको बच्चे समझ ले students समझ ले तो मुझे लगता है कि application writing will be the base source and will be the base questions for the students then they can achieve the good marks in application writing उसी से उनका पूरा देखा जाये तो अगर application उन्होंने अच्छा लिखा है या उनकी speech अच्छी है तो उनको job मिलने में बहुत easy हो जाता है मेरे ख्याल से तो students अगर आप हमारी स्माध्यम से जो program अगर आप देख रहे हो तो जरूर से इन सब चीजों का follow करिएगा तो जरूर से आपको कुछ न कुछ आपकी carrier में मदद करेगा अभी आगे चल के सब बात करते हैं तो अभी बहुत कम दिन पाकी रह गए है बाड एक्जाम को लेके तो हम students को क्या motivate कर सकते हैं कि जिसे 12th का हो या 10th का बाड का एक्जाम है बट बच्चों में जो एक भाई रहता है कि बाड के एक्जाम में हम कैसे पेपर लिखते हैं या हमारा कुछ छूट जाता है या हम मार्क्स का पूरे स्कोर्स नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए हमें students को motivate करना है तो वो कैसे करेंगे सर ये questions भी आपने यामिनी जी बहुत अच्छा पूछा कि भाई अभी इतने दीन कम बचे हैं हम लोग भी जब हमारी स्कूल में रहते तो बच्चे ऐसा पूछते हैं कि सर मैंने इतनी अच्छी सी preparation कर ली है फिर भी मुझे अंदर से डर लग रहा है तो मैं ये बताना चाहू इसके लिए self confidence आपका इतना अच्छा रखिये तो मुझे लगता है कि जो आपने learn किया है वो अच्छी तरह से आप present कर पाओगे अपनी supplementary में आपके board की exam में दूसरी चीज में आपको कहना चाहूंगा दोस्तों कि अच्छी सी line हमने पढ़ी थी कि कर्म करो तो फल मिलता है जितना गेरा हो कुआ दोस्तों उतना ही मिथा जल मिलता है तो आने वाले दिनों में आपने जितना अच्छा काम किया है जितनी आपने अच्छी पढ़ाई की है English subject है और English में आपने जितनी भी preparation की है तो मुझे लगता है कि वो अच्छे से आप present करने ही वाले हो तो अगर आप दरते हो तो जितनी preparation की है वो भी अच्छे से आप present नहीं कर पाऊगे तो self-confidence आप लोग अच्छे तरह से maintain कीजिए और जैसे आप लिखना चालू करो तो आपके handwriting अच्छे हो फिर इतने कभी-कभी ये भी हो जाता है कि overconfidence में भी थोड़ा handwriting इदर उदर हो गया और जल् section regarding a section में मुझे कितना time निकालना है b section में कैसे time निकालना है even हम लोग जब पढ़ते थे ना तो हमारे time में हमारे सर्तों ऐसे बूलते थे कि आप गड़ी सामने रखके एक-एक section wise आपने जैसे अभी prelim के अभी ही पूरी की है और अभी भी आप paper practice करो और paper practice के हिसाब से आपक जब लिखोगे ना तो मुझे लगता है कि आपकी time to time जैसे आपने manage किया ना वैसे ही आप पूरा करोगे और आपके पांच 5-10 मिनिट बचती है अगर तो आपके जो questions में आपने अच्छा नहीं लिखा तो उसको भी सोच के आपको आप लोग अच्छा लिख सकते हो बागी जो timing बचता है वैसे और हरे questions को आप attempt कीजिए जिसे आपने पूछा कि इतने दिन बचे है तो अभी उसके लिए भी आप paper practice कर रहे हो तो हरे questions लेखने कि आप practice कीजिए जिसे हरे questions आप attempt करते हो तो 100% आपने achieve किया अभी marks देने का काम जो है वो जब जो check करने वाले उनको द तो यह बताना है कि आप 100 marks का लिखो कैसे भी अगर कोई question में थोड़ा थोड़ा कम भी जानते हो लेकिन उसको लिखने का better प्रयास करो तो मुझे लगता है कि वो check करने वाले को पूरा paper check करना है और आपको 100 में से marks देने है तो यह चीज रहेगी तो मतलब last इतने दिन में confidence बना के रखो मुझे लगता है कि हर एक चीज अच्छी होने वाली है and be positive अगर आपने ऐसा ही सोचा है तो मुझे लगता है कि आप अच्छे ही करना ही वाले हो तो इतने अच्छे सी प्रिपर किया है तो फिर डर्ना किया नमश्कार दर्सक मित्रो एक्जोटिक वेब मीडिया के साथ हम आज इंगलीज के पेपर के साथ जूड़े हुए है और आज यहाँ पे उपसे रहे हैं Mr. Dr. Nailesh Patil जी जो इंगलीज के lecturer है स्टुड़ेंस को इंगलीज पढ़ाते भी है और गुरु कुरुपा स्कूल के वो आचार्य भी है सर के साथ में जो स्टार्टिंग में बात हुई वो थी प्लानिंग 3P मैं भी साथ इसे के साथ में जाना चाहूंगे विद्यारते मित्रों क्योंकि अभी आपके पास बहु बहुत अच्छी तरह से मार्क स्कूर कर सकते हो तेन गो दो ग्रामर आपने एक बार टेक्स्बुक पढ़ा उसके बाद में आप ग्रामर सेशन पर जाये बहुत सारा ग्रामर ऐसा है जो हम हमारे डैली रूटीन में उसको यूज करते हैं इंगलीज को ऐसा सबजेक्ट नही करता है तो स्टुडेंस एक तो रिडिंग की वजह से मार खाते है क्योंकि वह ज़्यादा पढ़ते नहीं है वेन आयम एट स्कूल देन माय प्रोफेसर आर कॉल में की यू रीड डाली इंगलीज न्यूस पेपर एक पेश न्यूस पेपर का इंगलीश में आपको रोच और होती है वोक्यूबरेड बढ़ाते नहीं है हम हमारे गुजराती जो बच्चे है जो गुजराती मीडियम में पढ़ते है वो स्टुडेंस क्या करते है सीधा क्वेश्चन और सीधा आंसर कई बार सार मैंने भी पेपर चेक किये है तो एक मैंटालीटी इनके मगज में हो स्टाइल बहुत इजी है फर्स जो क्वेशन है आपका ए सेशन है उसमें सेवन्टी मार्क्स तो सेवन्टी मार्क्स आपको वनवर्ड आंसर देके या स्मॉल आंसर देके कवर करना है उसके बाद में क्वेशन फाई जो आपका परग्राफ राइटिंग है ऐसे तो हम लोग अगर उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो बहुत अच्छी तरह से मार्क्स ला सकते हैं नेले सार से मैं यह पूछना चाहती हूं कि इंग्लीज क्या प्रॉफेशर हो तो जब बचों को हम पढ़ाते हैं तो आजकल टीचर उनको चैप्टर रेडिंग कराने की कोसिस क करते हैं अभी यह कुछा पूछा कि ज्यादा तर जो क्रियेटिव टीचर से या तो अच्छा करना चाते और जिनको ऐसा लगता है कि मैं लेंग्वेज से बिलों करती हूं तो जैसे आप गुजरादी मिडियम की बाद कर रहे थे तो हम लोग ऐसा अपने पहला ही पेश दे जब अगर जैसे आपने पूछा कि टीचर अगर वह लर्ण करवाते हैं तो एक स्कील ऐसी है सबसे पहले जब टीचर पढ़ाते हैं तो उसको समझ लेना चाहिए उसके बाद समझने के बाद रीट करना उसके बाद लिखना है लेकिन हम लोग पहले से एक गलत पहले से इस फिर रीट करते हैं और फिर समझते हैं लेकिन सबसे पहले हमें जो है उसको समझना है उसके बाद रीट करना है और उसके बाद हमें लिखना है तो टीचर अगर अच्छी तरह से बच्चों को पढ़ाए और ये स्किल डेवलप करें तो मुझे लगता है बच्चों के लिए नहीं आता है तो उसमें interest नहीं है और दोनों एक चीजों से जुड़े वकर आप interest लोगे तो आपको बहुत जल्दी आएगा मैं हर students को as a teacher हमेशा समझाती हूँ कि आपको ये एक chapter नहीं आ रहा उसकी वज़ा क्या है क्योंकि आपने उसको reading नहीं किया जिस तरह से mobile की app एक app को अगर आप खोलना चाहोगे जब तक आप उसको खोल नहीं लोगे उसकी जो updates है वो आप देखने ही लोगे तब तक आपको satisfaction नहीं होता है तो आपका अभ्यास भी आपके chapters भी यही है कि इस एक chapter में अगर मुझे कुछ नहीं आता है तो मुझे को एक बार दो बार और तीन बार पड़ू तो definitely आप उस तक पहुँच जाओगे जो आपको करना है बहुत थी अच्छी बात है हम ने यहां पर बहुत सारे students यह इस साथ में जोड़े हुए है हमारा यह series बहुत दीनों से चल रहा है और हम यहां पर different subject के साथ में डिफरेंट लोगों के साथ में हमने बात किया है या मेंनी आपका बहुत बहुत थेंक्स, क्योंकि बहुत सारे लोग हमेशा एक new comment मिलता है, आज मेरे में किसी ने comment लिखा दिया किसी parents ने, कि मैं माँपे इतना अच्छी तरह से लोगों को बताते हो, students को बताते हो, तो बचे कोसिश तो करते हैं, जो आप बताते हो उस तरह स लेकिन parents को भी पता चलता है कि अभिहास का syllabus ऐसा होता है क्योंकि हमारे parents सिर्फ March, February, March शुरू होता है तब ही बच्चों के साथ में बैठते हैं उससे पहले साल भर तक उनको ये पता नहीं होता है कि मेरा बेटा क्या पढ़ता है और कितना पढ़ता है लेकिन examination period आ गया तो वो कहां से कुछ न कुछ डून के अपने बच्चों के साथ में बैठ चाते हैं तो थोड़े से parents भी motivate होते हैं लास में ये सुपकामना ये मैं आपसे देना चाहूंगा कि दोस्तों दूद, दई, छास हर एक चीज जो है एक ही कुल्स है लेकिन हरेकी की कीमत अलग-अलग है उसके ऊपर अंदर डिटेल्स में जा रहे हो तो मुझे लगता है सफलता आपको हासिल होगी और सफलता 100% हासिल होगी आज के इस अच्छे से एक्जोर्टिक चैनल के माध्यम से हमें इधर बुलाया गया और अच्छी तरह से आपको गाइड किया का गाइड करने के लिए से आपके लिए पांच सेक्षन जो है वह पांच सेक्षन में से आपके लिए वीच विल बी तो एज़स ज् volt उपर जाओ अपर जाओ यह सकता है के पहले को इस पहले से जादा आप दूसरे सेक्षन में अच्छे mark cover up कर सको क्योंकि आपने confidence आपने build up कर लिया है तो ये tips मैं आपको देना चाहूंगा और दूसरी tips मैंने बताई वैसे 100% आपको complete करना है हर एक questions को आपको attend करना है आपके माध्यम से पूरे दर्शक मित्रों जिनोंने आज अच्छी तरह से लाइव देखा तो आपको देर सारी सुपकामना है आने वाले दिनों में आप इंग्लिस के साथ 12th or 10nd की हर एक exam में अच्छा सा marks cover up करो ऐसी मेरी डॉक्टर नईलेश पटेल की आपको सुपकामना है थेंक्यू, थेंक्यू वेरी मच सर ये तो बारे में हमने बात तो कर ली लेकिन आप motivator certified trainer हो और motivator हो तो मैं ऐसा चाहती हूँ कि आज आप आए हो तो हमारे माध्यम के द्वारा जो parents है बार्ड exam के related नहीं मैं overall ऐसे बोलूँगी आपको कि आप कुछ ऐसा tips दे जो parents parents को भी काम आ जाए parents भी कहीं आज जो generation है आज की lifestyle है उसमें कहीं न कहीं stress feel करते हैं तो मैं ऐसा चाहती हूँ कि हमारे parents भी थोड़ा सा free हो जाए relax हो जाए आपकी द्वारा तो बताईए sir parents को मैं ये बताना चाहूँगा दोस्तों कि जीवन की परिक्षा बच्चों की वह आखरी परिक्षा नहीं है exam तो आती रहती है लेकिन परिक्षा जो है बच्चों के लिए आखरी परिक्षा नहीं है तो आपकी एक अलग सी प्रोचसान आपकी encouragement जो है वह triple C की में theory इधर देना चाहूँगा जैसे मैंने triple P की theory बताई triple C की theory का अगर parents भी follow करते है chance, choice and change तो आने वाले दिनों में जो बच्चों ने एक अच्छा सा chance लिया है कि वह 10 या 12 तक आया है उसको choice एक अच्छी सी दीजिए कि बिटे आप जो है एक भगवान की दी गई हुई एक बड़िया सी देन है और उसे आने वाले दिनों में भले सफलता हासिल हो या न हो लेकिन exam अच्छी तरह से बिना stress से अगर आप अच्छी तरह से आप follow करते हो अच्छी तरह से आप सामने वाले दिनों में आप attempt करते हो और वो exam आने वाले दिनों में वही इतनी सफलता हासिल होगी आज ही मैंने दिव्यभास करके एक पेपर में दोस्तों ऐसा पड़ा कि तीन बार fail हुआ एक आदमी जो है उन्होंने PhD की आज की पेपर में था तो सेम चीज एक्जाम में कई कोई भी पेपर एक थोड़ा अच्छा नहीं भी जाता तो उसको आप छोड़के दूसरा पेपर के उपर ध्यान दीजे जैसे एक पूरा हो गया उसको छोड़के अभी दूसरे पेपर की टैयारी कीजे ओर पेरेंस को बच्चे को मोटीवेट कीजे बच्चे को प्रोसाहन दीजे क्योंकि यहीं प्रोसाहन आने वाले दिनोंमें जैसे मैंने बटाया त्रिपल सी चांस चौइस एंड चेंज as a parents आप सोचते हो कि desire of change is a sign of success जो भी हो गया उसको छोड़ो अभी आने वाले paper के लिए बच्चे को अगर समझाए और उसको बताए कि बटा कोई बात नहीं आप अच्छा सा कर सकते हो तो मुझे लगता है कितने भी percentage हो कौई कौन अबदुलकलाम कौन सचिन टेंडूलकर और कौन लटा मंगेसकर बन जाए वो किसी को पता नहीं है वैसा है सचिन टेंडूलकर ने टेंड तक अपनी पढ़ाई की थी 12 भी नहीं किया था और आज हम लोग टेंड वाले बच्चों को जब गाइड कर रहे तो मैं बताना चाहूंगा कि वो बले उनमें ज्यादा उन्होंने काम नहीं किया या ज्यादा पढ़ा ही नहीं कि लेकिन टेंड का महरास्ट्र बॉड का पहला चैप्तर जो है ना वो सेचिन टेंडूलकर के नाम से इंग्लिश में ही वही जब आप इंग्लिश की बाट करेंगे तो सेचिन टेंडूलकर यहां तक पहुँचे क्योंकि उनमें एक स्कील थी स्पॉर्ट की तो हर एक बच्चे में कुछ न कुछ पैरंस नया है तो आप ये सोचे कि मेरे बच्चे में अच्छा क्या है बले एक सब्जेग या तो बौड के एक एकजाम में थोड़ा कम भी स्कॉर करें लेकिन उनको मोटिवेट कीजिये त बहुत अच्छी बात है सर आपसे हम भी काफी मोटिवेट हो गए आज क्यूंकि हमारा भी एजुकेशन इतना नहीं है फिर भी हम इतना सब कुछ कर लेते तो आप जैसे लोग अगर हमें मोटिवेट करते तो हमें और भी प्रोचसाहन मिलता है तो आज हमारी जो बात थी वो 12th Standard का English paper हमने उसके बारे में बहुत ही अच्छी मतलब information, guidance and tips आप सब students को दी है अगर आप follow करेंगे तो आपका result में काफी सारा score बढ़ सकता है तो जरूर से इसको follow करिए और साथ में हमारी चैनल को भी follow करिएगा Facebook page लाइक करिए YouTube चैनल को subscribe करिए साथ में bell icon को भी click करिएगा और जो हमारी website है उसके भी visit करिएगा सबी हमारे जो भी education guidance के जो भी program हुए है वो सब आपको उसमें देखने को मिलेंगे और और भी कहीं सारे program हम भी बाकी है 10th and 12th के बाद अगर आपको क्या करना है आपको कौनसी line choice करनी है कौनसे field में आपको जाना है और abroad education भी अगर आप करना चाहते हो तो भी कर सकते हो तो यह सबी चीजों की बारे में हम लोग पूरे program मतलब यह series हमारी चलने वारी पूरा मंद तो और अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको बहुत अच्छी जानकारी भी मिलती रहेंगी तो फिलहाल अब यहीं पे हम बात खतम करते हैं और फ झाल सकते हैं